Morning students, I am your English teacher Sarita Chauhan. मैं आपको पढ़ा रही हूँ English grammar. So please let's open your books. Students, ये हमारा चैप्टर थ्री है, singular and plural nouns. Last lecture में मैंने आपको समझाया था कि सिंगुलर वर्ड्स में सिर्फ हम एस को ऐड करके उनको प्लूरल कैसे बनाते हैं। ओके, आज हम उसके आगे का चैप्टर डिस्कस करेंगे। आज हम मैं आपको बताऊंगी कि हम E S E singular nouns में हम ई एस ऐड करके उनको प्लूरल कैसे बनाते हैं। Okay, noun that ends in S, double S, X, C H, S H from the plurals by adding E S at the end. इसमें बताया गया है कि जो ये कुछ नाउन्स होते हैं जो जिनके लास्ट में S, double S, X, C H, S H words आते हैं, उनको प्लूरल बनाने के लिए उसके लास्ट में हम ई एस जोड़ दें तो वो प्लूरल में कन्वर्ट हो जाते हैं। देखिए यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स दिए हैं। बस, इसके लास्ट में एस आ रहा है। ओके, हम इसमें ई एस ऐड कर देंगे तो ये हमारा बन गया बसेस। मोर देन वन होगी। देखिए टू बस के फिगर बने हैं यहाँ पे, तो बस में हमने ई एस जोड़ दिया तो ये हमारा बसेस। क्लास, लास्ट में डबल एस है। ठीक है, डबल एस के बारे में बताया क्या, डबल एस, तो इसमें हम ई एस जोड़ देंगे तो हमारा बन जाएगा क्लासेस। बॉक्स, लास्ट में एक्स आ रहा है तो हम इसमें ई एक्स ऐड कर देंगे तो बन जाएगा हमारा बॉक्सेस। चर्च, लास्ट में आया है सी एच, देखिए सी एच बताया है तो इसमें हम ई एस ऐड कर देंगे तो बन जाएगा चर्चेस। ब्रश, एस एच, तो एस एच आया है तो इसमें भी हम ई एस ऐड करेंगे तो हमारा बन जाएगा ब्रशेस। देखिए स्टूडेंट्स, ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है कि जिन वर्ड्स के लास्ट में S, double S, X, C H, S H words आए उनमें आपको ई एस ऐड करना है, एस नहीं लगाना है, सिर्फ ई एस ऐड करना है, तब आपका वो प्लूरल बनेगा। अगर ये वर्ड्स पीछे दिए हुए हैं और आपने सिर्फ इनमें एस जोड़ दिया और फिर आप इसको प्लूरल बनाएंगे तो ये आपका गलत हो जाएगा। इसलिए यहाँ पे आपको मेंशन करके बताया है कि जिन वर्ड्स के लास्ट में S, double S, X, C H, S H हो, उन वर्ड्स को प्लूरल बनाने के लिए आपको ई एस ही ऐड करना है। ओके, एक्सरसाइज देखिए, look at the picture and write the plural forms of the noun. देखिए फर्स्ट दिया है ब्रश। ब्रश की स्पेलिंग क्या होती है? B R U S H, तो पीछे आया एस एच, तो इसको प्लूरल बनाने के लिए हम इसमें ई एस जोड़ देंगे तो हमारा हो जाएगा ब्रशेस। नेक्स्ट है आपका watch. Watch W A T C H watch होता है, तो लास्ट में आ रहा है सी एच, तो इसमें भी हम ई एस जोड़ देंगे तो हमारा बन जाएगा watches. Glass, G L A double S glass, last में आ रहा है डबल एस, इसलिए इसमें जोड़ देंगे ई एस, हो जाएगा ग्लासेस। नेक्स्ट है हमारा sandwich, S A N D W I C H, last में आया सी एच, ओके, तो ई एस जोड़ के sandwiches. Next bench, B E N C H bench, last में है सी एच, तो ई एस जोड़ के उसे प्लूरल बनाएंगे तो हो जाएगा benches. Ostrich, O S T R I C H, last में आया सी एच, तो इसमें ई एस जोड़ देंगे तो बन जाएगा हमारा ऑस्ट्रिच। स्टूडेंट्स, ये कॉन्सेप्ट जो आज मैंने आपको समझाया, प्लीज़ आप इस वीडियो को ध्यान से देखिए और समझिए। I hope you enjoy my class. Have a nice day.